आदाब नाजरीन, मेरा तारुफ Khan Yasmin Global Teachers Academy से। आज हम बात करेंगे कि किस तरीके से ugc net examination इसमें islamicstudy हम क्रैक कर सकते हैं। देखिए, जब भी बात क्रैक करने की आती है तो इसका मतलब है आपने तैयारी जो होती है अच्छे से कर रखी है। अब आपको जो होता है बस कुछ टेक्निक्स को जो होते हैं जानने की ज़रूरत है कि उन टेक्निक्स के थ्रू आप अप्लाई करें और अपने क्वेश्चंस को बेहतरीन तरीके से सॉल्व करें और फिर इसके आसानी से उस एग्ज़ाम को क्रैक कर जाएं। तो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ कि अगर हम बात करें कि जो आपका islamicstudy का ugc net का जो पेपर है जो डिज़ाइन किया जाता है उसे दो पार्ट में डिज़ाइन किया जाता है। एक होता है पेपर वन जिसमें जनरल एप्टीट्यूड जो होता है उस पर बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं। दूसरा जो पेपर होता है जो आपकी islamicstudy नाम के मज़मून से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस होंगे उसी फॉर्मेट में पूछे जाएंगे, यानी आपका मज़मून से रिलेटेड होगा, है ना। तो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ कि आपको पता है कि जो आपका पेपर वन है उसमें भी दस यूनिट्स है, पेपर टू है उसमें भी जो होता है दस यूनिट्स है। और ये जो पूरा आपका जो पेपर होता है उसमें टोटल वन फिफ्टी क्वेश्चंस जो होता है वो पूछे जाते हैं और इसमें टोटल आपको थ्री हंड्रेड मार्क्स जो होता है ऑब्टेन होता है। लेकिन जैसे हम लास्ट टाइम की कट ऑफ की बात करें तो लास्ट टाइम का जो jrf का कट ऑफ गया था वो वन नाइन्टी पर था, है ना। तो जनरल कैटेगरी की बात कर रहे हैं तो इसमें वन नाइन्टी पे जो होता है jrf की कट ऑफ थी। तो आपको जो होता है टारगेट हमेशा ज़्यादा का बनाना होगा। तो आप जो होता है ना कोशिश करें कि आपको इतनी प्रैक्टिस रखनी है कि आपके आंसर जो होता है वो एटलीस्ट दो सौ दस आपके जो होता है करेक्ट हो जाए, ठीक है। यानी आपको थ्री हंड्रेड में से सिर्फ दो सौ दस लेकर आने हैं। सबसे अहम चीज़ ये है कि इसमें कोई भी तरीके की नेगेटिव मार्किंग नहीं है। तो आप जो होते हैं सारे सवालात को जो होते हैं टिक करेंगे, ठीक है। इसमें से जो करेक्ट होंगे उसका जो होता है मार्क्स आपको मिल जाएगा। अगर हम देखें तो सबसे ज़्यादा जो वेटेज दिया गया है वो आपके पेपर टू को दिया गया है, जिसमें आपको islamicstudy से रिलेटेड ही क्वेश्चन जो होता है वो पूछे जाएंगे। और जो अगर हम बात करें जनरल एप्टीट्यूड वाले यानी पेपर वन में टोटल फिफ्टी क्वेश्चंस होता है, each carry two marks, that means total जो होता है आपको हंड्रेड मार्क्स इसमें मिल जाता है। पेपर टू की अगर हम बात करें तो उसमें टोटल हंड्रेड क्वेश्चंस होते हैं, each carry two marks, that means यहाँ पर आपको जो होते हैं टू हंड्रेड मार्क्स मिल जाते हैं। तो अगर हम बात करें कि इस पे क्वेश्चन जो होता है वो कैसे पूछे गए हैं अब तक के, देखिए आपको पता है कि सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट यहाँ पर हो जाते हैं कुछ थिंकर्स और इस्लाम इन साइंस, ठीक है। और फिर इसके बाद अगर हम बात करते हैं कुरानिक साइंस, इस पे क्वेश्चंस जो होते हैं वो पूछे गए।
ठीक। अगर हम थिंकर्स में बात करें तो सबसे इम्पॉर्टेंट जो मतलब थिंकर हैं कासिम अमीन और जो होता है फ़ज़लुर रहमान है, है ना। फिर कुछ तफसीर जो होती है वो आपको दी जाएगी, कुछ अहादीस दी जाएगी जिसका जो होता है खुलासा आपको जो होता है करना होगा। ये सारी चीज़ें आपको जो होती है क्लियर होनी चाहिए। तो किसी भी इम्तहान को क्रैक करने के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट तीन चीज़ें होती हैं कि आपके बेसिक्स क्लियर होने चाहिए, आपके कॉन्सेप्ट जो होता है वो प्रॉपरली बिल्ड होने चाहिए और उस कॉन्सेप्ट का एप्लीकेशन जो होता है वो आपको करने आना चाहिए। अगर कॉन्सेप्ट एप्लीकेशन आ रहा है तो आसानी से आप जो होते हैं ना अपने सवालात को हल कर सकते हैं। लेकिन अगर कहीं पे भी, अगर इन तीनों स्टेप में कहीं पे अगर डिस्टर्बेंस है तो फिर आपके सवालात जो होते हैं वो नहीं लगेंगे। तो इसीलिए सबसे पहले कोशिश कीजिए, अच्छी अच्छी स्टैंडर्ड बुक्स होती हैं, उन स्टैंडर्ड बुक्स को जो होता है रेफ़र कीजिए। कुछ यूट्यूब चैनल्स पे जो होते हैं आपके टॉपिक जिसमें भी आपको जो होती है मसले मसाइल पेश आ रहे हैं तो उसको आप देखिए और फिर अपने कंसेप्ट्स को जो होता है वो बिल्ड कीजिए। क्योंकि सबसे अहम चीज़ ये होती है कि अगर बुनियाद ठीक हो, है ना, किसी भी चीज़ की अगर बुनियाद अच्छी हो तो इमारत जो होती है वो बहुत खूबसूरत बनती है, लेकिन अगर बुनियाद ही हुई हिली हुई होगी तो इमारत जो होती है वो ढह जाएगी। तो इसीलिए आप सबसे अहम है कि अपने बेसिक्स, अपनी कंसेप्ट बिल्डिंग और अपने उनका एप्लीकेशन बहुत ही इम्पॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, इस पे फोकस कीजिए और जो होता है कोशिश कीजिए कि दिन में तकरीबन जो होता है दो पर्चे जो होते हैं आपको सॉल्व करने हैं। अगर आप दिन में दो पर्चे सॉल्व करते हैं और उसको मतलब आपको टाइम लगा के, क्योंकि देखिए टाइम मैनेजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगर आप प्रॉपर टाइम लगा कर अपने, जैसे आप एग्ज़ाम सेंटर में बैठते हो बिल्कुल उसी तरीके से अगर सवालात को हल कर रहे हैं ना, तो ये आपको बहुत ही आसानी जो होता है प्रोवाइड करेगा आगे चल के। ठीक है, तो आप क्या करिए, मॉक टेस्ट ज्वाइन कर लीजिए और टेस्ट सीरीज़ ज्वाइन कर लीजिए। इसी तरीके से Global Teachers Academy की भी जो होती है वो टेस्ट सीरीज़ मिलती है। उन टेस्ट सीरीज़ के थ्रू जो होता है आप अपने बेसिक, अपने कंसेप्ट्स को जो होता है बिल्ड कर सकते हैं। कितने वक्त में कितने सवालात हल किए जाएंगे, ये सारी चीज़ों की जो होती है तफसील से वहाँ पर जो होता है ज़िक्र किया गया है, बताया गया है। आप जो होता है आ, उन चीज़ों को देखिए, आपको जो होती है बहुत ज़्यादा ये चैनल जो होता है हेल्पफुल होगा आपकी islamicstudy में एग्ज़ाम को क्रैक करने के लिए। उम्मीद है आपको ये चीज़ समझ आई होगी। शुक्रिया।